नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि ये वह पहली क्लास Reasoning की हो गई है जिसमें महत्वपूर्ण पाँच क्वेश्चन आप सभी के सामने कराए गए थे। तो फिर से आज दूसरी क्लास मैं लेके आ गया हूँ जिसमें फिर से मैं पाँच महत्वपूर्ण क्वेश्चन ट्रिक के साथ बताऊंगा, जहां पे आपको मात्र कुछ ही सेकंड में अगर कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं तो मात्र कुछ ही सेकंडों में क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं, मगर क्वेश्चन देखने से पहले सबसे पहली चीज़ कि आप चैनल को लाइक और SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करना ना भूलिएगा, क्योंकि जब आप शेयर करेंगे तो दूसरों को भी पढ़ने का मौका मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा, जहां आपको ना पेन और ना पेपर की ज़रूरत पड़ेगी, मात्र क्वेश्चन देखने मात्र से ही आप सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए, ये मेरा पहला क्वेश्चन है कि एक विशिष्ट कोड भाषा में, एक विशिष्ट कोड भाषा में बी ए डी को सात, समझिएगा बी ए डी को सात लिखा जाता है तथा एस ए पी को नौ लिखा जाता है, तो इस कोड भाषा में बी ए एन को किस प्रकार लिखा जाएगा। फिर से क्वेश्चन को ध्यान से रीड करिएगा कि एक विशिष्ट कोड भाषा को बी ए डी को सात, बी ए डी को सात लिखा जाता है तथा एस ए पी को नौ लिखा जाता है, इस कोड भाषा में बी I B A N को क्या लिखा जाएगा। तो चलिए हम समझते हैं कि इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए बी ए डी, अच्छा बी, अब इसमें तो भाई नंबर है, अल्फ़ाबेट्स तो दिए नहीं है आंसर में कि हम अल्फ़ाबेट से लगाएंगे, तो यानी ये अल्फ़ाबेट से सॉल्व नहीं होंगे। अब हमें नंबरिंग करना होगा। अच्छा सात यहाँ पे कैसे आया है, यहाँ पे नौ, नौ कैसे आया है, और यहाँ पे हमको लाना है कि यहाँ पे किस प्रकार लिखा जाएगा, यानी बी ए एन को किस प्रकार लिखा जाएगा। चलिए देखते हैं। अब B A D, B A D, B number में अगर गिनती करते हैं तो कितने नंबर पे आता है, दो नंबर पे। ए कितने नंबर पे आता है, ध्यान दीजिएगा, एक नंबर पे। और डी कितने नंबर पे आता है, चार नंबर पे। अगर हम तीनों को प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। अब ऐसे ही हम एस ए पी को भी लिखेंगे, एस ए पी। देखिए इसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, आपको समझना होगा। यस कितने नंबर पे आता है, अगर हम काउंट करते हैं तो यस जो है उन्नीस नंबर पे आता है। कितने नंबर पे आता है, उन्नीस। ए एक नंबर पे आता है। और पी कितने नंबर पे आता है, तो पी जो है सोलह नंबर पे आता है। कितने नंबर पे आता है, सोलह नंबर पे। अब इसको भी हम ऐड कर देंगे। कैसे ऐड करेंगे, छत्तीस। कितना हुआ? छत्तीस हुआ। मगर अब भाई इतना लंबा संख्या तो दिया नहीं है, छत्तीस, नौ दिया है। तो अब ऐसा हम क्या करेंगे कि नौ हो जाएगा। देखिए हमें इसके हिसाब से चलना होगा, तो इसको हम क्या कर देंगे, तीन और प्लस छः बराबर नौ। देखिए नौ आया है कि नहीं, नौ आ गया। अब ऐसे हम बी ए एन को भी सॉल्व करेंगे। कैसे करेंगे, देखिए बी ए एन कितने नंबर पे आता है, दो। ए कितने नंबर पे आता है, एक। और एन कितने नंबर पे आता है, तो सत्रह नंबर पे। कितने नंबर पे, सॉरी चौदह नंबर पे आता है। कितने नंबर पे आता है, चौदह। अब इसको जब हम ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। मगर सत्रह तो ये किसी ऑप्शन में दिया नहीं है कि सत्रह आया है, तो इस तरीके से नहीं होगा। सत्रह को हम जोड़ देंगे, एक एक पार्ट में एक और सात को जोड़ देंगे, तो जब जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो आठ किसी ऑप्शन में है, पहले ऑप्शन में। देखिए कहा गया है, पहले हम क्वेश्चन को रीड करेंगे, फिर क्वेश्चन को समझेंगे कि क्या बोल रहा है। अगर क्वेश्चन को समझ लेते हैं तो बहुत आसानी के साथ हम ट्रिक के साथ सॉल्व कर सकते हैं। तो समझ में आ गया होगा कि कितने नंबर पे बी, दो, एक नंबर पे ए आ गया, डी चार नंबर पे सात आ गया, सात आया था। फिर एस ए पी को निकाला तो उन्नीस, एक, बीस और छः, छब्बीस और दस, छत्तीस। तो छत्तीस को हम तीन प्लस छः करके नौ ले आ दिया, और ऐसे ही हम बी को, बी ए एन को भी कर दिया तो इसका भी आ गया। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एट आ जाएगा। तो आशा है कि क्वेश्चन बहुत ही आसानी से आप लोग सॉल्व कर लेंगे अगर आइंदा से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन इस तरीके का क्वेश्चन हमको एग्जाम में बहुत परेशान करते हैं। तो आइए देखते हैं कि कैसे इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। नीचे दी गई प्रश्न का, नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बनाइए, बताइए। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा कि नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताइए। क्या दिया है, दिल्ली दिया है, श्रीलंका दिया है, एशिया दिया है। अब भाई हम लोग सोचेंगे, सबसे पहले हमको सोचना कैसे है। देखिए दिल्ली कहाँ है, तो दिल्ली हमारा भारत में है, और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली भारत की क्या है, राजधानी है। श्रीलंका कहाँ है, श्रीलंका तो हमारे देश में नहीं है। एशिया कहाँ है, तो एशिया के अंतर्गत ये दोनों देश आते हैं, भारत भी आता है जो भारत में दिल्ली है, हाँ, और श्रीलंका भी एशिया के अंतर्गत आता है। तो हम ऐसा क्या करें कि जो वेन डायग्राम बनाया गया है इसमें हमारे तीनों आ जाएं। तो सबसे पहले हम एशिया को बनाते हैं, ठीक, एशिया को हमने बना दिया। फिर हम लोग क्या बनाएंगे, दिल्ली बनाएंगे, क्योंकि एशिया के अंदर ही भारत है और भारत के अंदर दिल्ली है, तो हमने दिल्ली को बना दिया। अब क्या बनाएंगे, श्रीलंका। श्रीलंका क्या ऐसा डायग्राम हमारे कहीं उसमें दिख रहा है, बी नंबर पे, ठीक, बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। सबसे पहले हम रिलेशन डिफाइन करेंगे, क्या बोल रहा है इसमें, क्या करना है। तो दिल्ली कहाँ पे है, दिल्ली तो भारत में है, श्रीलंका हमारे देश में ही नहीं है। एशिया के अंतर्गत ये दोनों देश आते हैं, ठीक, भारत भी आता है और क्या आता है, श्रीलंका भी आता है। तो पहले हम एशिया को बना लिया, फिर दिल्ली यानी एशिया के अंदर दिल्ली है, फिर क्या है, श्रीलंका, श्रीलंका को बना लिया। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी नंबर। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की श्रेणी में इसको रखना है। क्वेश्चन क्या क्या आ रहा है कि दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। फिर से एक बार पढ़ेंगे क्वेश्चन को कि दिए गए दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। लिखा क्या है, तीन लिखा है, तीस लिखा है, फिर सात लिखा है, यानी तीन अनुपाते तीस अनुपात समानुपात सात। फिर इसको हमें ज्ञात करना है, यानी इसका रिलेशन इससे, फिर इसका रिलेशन इससे, ये हमको डिफाइन करना है। कैसे करेंगे, अब ऐसा क्या किया होगा कि यहाँ पे तीस आ गया और यहाँ पे और कुछ आएगा। अच्छा, तीन का मल्टीप्लाई जब हम दस में करते हैं तो तीस पाते हैं, मगर इसका भी ऐसे आना चाहिए कि सात का मल्टीप्लाई हम जब दस में करें तो सत्तर आना चाहिए, मगर हमारे किसी भी ऑप्शन में सत्तर नहीं आना आया है, यानी इस तरीके से क्वेश्चन नहीं सॉल्व होगा। कैसे सॉल्व होगा, तो तीन का इस क्यूब करेंगे हम और फिर प्लस तीन कर देंगे। उसके बाद देखिए तीन गुणते तीन गुणते तीन, यानी तीन तिरिक का नौ तिरिक सत्ताईस, और सत्ताईस में जब हम तीन को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तीस। कितना हो जाएगा, तीस। अब इसी कॉन्सेप्ट पर हमको इसको भी लगाना है। कैसे लगाएंगे आइए देखते हैं। सात का क्यूब क्या करेंगे, सात का क्यूब। अब सात गुणते सात गुणते सात, सात उनचास, उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस, और तीन सौ तिरालीस में तीन सौ तिरालीस में हम क्या कर देंगे, सात को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ पचास हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तीन सौ पचास। कैसे किया, इसका क्यूब करना है आपको।
क्यूब करेंगे तो तीन नवा, तीन तिरिक का नौ, तिरिक सत्ताईस और सत्ताईस फिर प्लस कर देंगे तीन को तो सत्ताईस आ जाएगा। सत्ताईस में तीन ऐड करेंगे तो तीस आ जाएगा। देखिए तीस आया है। और फिर इसको इसको करेंगे, जब क्यूब करेंगे तो तीन सौ तिरालीस, तीन सौ तिरालीस में तीन सौ सात को ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा? तीन सौ पचास। देखिए हमारे किसी ऑप्शन में दिया हाँ चौथे ऑप्शन में क्या है? तीन सौ पचास दिया है। चलिए अब चौथा क्वेश्चन जल्दी से हम लोग देख लेते हैं। बहुत ही आसान ट्रिक है, अगर आप इस ट्रिक को समझ लेते हैं तो मात्र दो पाँच सेकेंड में आप क्वेश्चन को लगा देंगे। बस थोड़ा का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है। फिर से अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि एक छात्र को, एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए, देखिए क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40 परसेंट अंक लाने थे, उसने 133 अंक लाया लाए था, वह सड़सठ अंकों से अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण मतलब फेल, अनुत्तीर्ण मतलब फेल घोषित किया गया, तो कुल पूर्णांक कितने थे? देखिएगा ध्यान से कि छा, एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40 परसेंट अंक लाने थे, उसने 133 अंक लाया था, वह सड़सठ अंकों से अनुत्तीर्ण यानी फेल घोषित किया गया, तो कुल पूर्णांक कितने थे? देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन इसको मैं बनाऊंगा। देखिए कहा क्या है कि उसने 133 लाया था अंक, कितना लाया अंक? 133। फेल कितने से हुआ वह? सड़सठ अंकों से। कितने अंकों से? सड़सठ अंकों से। और उसको लाने कितने परसेंट थे? 40, यानी पास होने के लिए उसको कितने अंक लाने थे? 40। अच्छा 40 किस बेस पे लाने थे? यानी अगर हम एक सौ तैंतीस प्लस सड़सठ को जोड़ेंगे जब, तो कितने हो जाएंगे? 200 हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? दो, यानी 200 का 40 परसेंट, दो सौ का 40 परसेंट। कैसे? एक सौ तैंतीस और सड़सठ को मैंने ऐड कर दिया, एक सौ तैंतीस और सड़सठ को मैंने ऐड कर दिया। अब क्या करेंगे? अब क्या बोला है कि अनुत्तीर्ण घोषित किया गया, तो कुल पूर्णांक कितने थे, यानी कुल पूर्णांक पूछा है। अब कुल कैसे निकालेंगे? तो कुल, अब भाई सबके एग्जाम में तो हंड्रेड परसेंट होता ही है, तो सबसे पहले हम हंड्रेड परसेंट यहाँ लिख देते हैं, फिर बराबर दो सौ कर देते हैं हम, ठीक है। फिर इसको निकालना है तो चालीस कर देते हैं, फिर गुणे सौ कर देते हैं। अब क्या करेंगे, चालीस पंचे दो सौ, अब दो सौ का गुणा सौ में करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा। दोस्तों देखिए इतना लंबा क्वेश्चन इतने आसान ट्रिक के साथ मैं आपको बता रहा हूँ कि आप आसानी से कहीं भी किसी भी एग्जाम में आप सॉल्व कर सकते हैं। कुछ करना, कुछ किया नहीं मैंने, मैंने इसको पहले देखा कि बोल क्या रहा है, ठीक, फिर उसके बाद 133 अंक लाया था उसने, सड़सठ अंकों से उसने फेल हो गया, ठीक, उसको उसको ऐड कर दिया। लाने कितने थे परसेंट, चालीस परसेंट उसको लाने थे, तो चालीस परसेंट आया था, तो चालीस परसेंट का मतलब कि दो सौ, दो सौ अंक से फिर उसके बाद मैंने दो सौ में से चालीस का भाग कर दिया तो कितना आया, पाँच आया, पाँच से इसमें मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आया दोस्तों, पाँच सौ आया। कितना आया, पाँच सौ। देखिए हमारे किस ऑप्शन में दिया है, सी ऑप्शन में क्या दिया है, पाँच सौ। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आशा है कि बहुत ही आसान ट्रिक के साथ इसीलिए समझा रहा हूँ कि आपको समझने में भी दिक्कत ना हो। चलिए अब आगे चलते हैं, हम लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में लिखा है कि माता पिता, क्या लिखा है, माता पिता तथा दो बच्चों, माता पिता तथा दो बच्चों की औसत आयु क्रमशः तीस वर्ष तथा आठ वर्ष है। क्या है, तीस वर्ष तथा आठ वर्ष है। तो परिवार की औसत आयु, औसत आयु, औसत आयु ज्ञात कीजिए। क्या पूछा है दोस्तों, क्या ज्ञात करने के लिए दिया है, औसत आयु। चलिए ज्ञात करते हैं, कैसे करेंगे। सबसे पहले हम करेंगे क्या कि दो बच्चे, माता पिता तथा दो बच्चों की औसत आयु, पहले हम औसत आयु निकालते हैं। माता पिता कितने लोग हैं, एक तो माता हो गई और एक पिता, यानी दो लोग हैं। कितने लोग हैं, दो लोग हैं। तो चलिए दो गुणते तीस, दो गुणते तीस यानी तीस दूना साठ, इनकी आयु तो साठ है। फिर क्या करेंगे, दो बच्चों यानी इसका इसमें करेंगे, फिर इसका इसमें करेंगे। ध्यान से समझिएगा भाई, इसका इसमें और इसका इसमें करेंगे। तो इसमें माता पिता यानी दो पर्सन है, यानी दो का मल्टीप्लाई हम तीस में कर दिया। अब दो की मल्टीप्लाई हम किसमें करेंगे, आठ में, तो कितना होगा, आठ दूनी सोलह। अब सोलह को हम जोड़ देंगे तो साठ और सोलह कितना होगा, छिहत्तर होगा। अब औसत आयु निकालना है तो इसको भी जोड़ना पड़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब क्या करेंगे, छिहत्तर में हम चार से भाग देंगे तो उन्नीस, हाँ, छिहत्तर का तो चार से कट जाएगा, कट जाएगा तो कितना आ गया, उन्नीस आ गया। कितना, उन्नीस वर्ष।
कितना आ गया दोस्तों? उन्नीस। तो उन्नीस हमारे किस ऑप्शन में है? बी ऑप्शन में है। देखो किया क्या है इसने, माता पिता तथा दो बच्चों की औसत आयु क्रमशः तीस वर्ष है, क्रमशः तीस वर्ष है तथा आठ वर्ष है, तो परिवार की औसत आयु ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले मैंने क्या किया कि जितने पर्सन हैं माता पिता, दो का मल्टीप्लाई हमने किससे कर दिया? क्रमशः तीस वर्ष से, ठीक। उसके बाद फिर दो का मल्टीप्लाई हमने आठ से कर दिया, यानी दो बच्चे तथा आठ वर्ष उनका जितना है, तो इनका तो सोलह वर्ष हो गया, इनका साठ हो गया, तो दोनों को जब जोड़ दिया हमने तो कितना हो गया? छिहत्तर हो गया। फिर इसको ऐड कर दिया तो यहाँ चार आ गया। फिर इसमें छिहत्तर और चार में क्या कर दिया मैंने? मल्टीप्लाई कर दिया, सॉरी भाग कर दिया, तो कितना आ गया हमारा? उन्नीस आ गया। तो चलिए आज का एक क्वेश्चन हम यहीं तक रखते हैं और आशा करते हैं कि पांचों क्वेश्चन आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। और जितने भी मैं क्वेश्चन बताता हूँ आप किसी भी बुक को उठा के देख लीजिए, इसी तरीके से कंपटीशन में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बेहतरीन टिक ट्रिक के साथ आपको बता रहा हूँ कि आपको परेशानी ना हो किसी भी कंपटीशन कंपटीशन में अगर आप बैठते हैं तो आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर लें। तो चलिए आप इसी तरीके से Digital Classes के साथ बने रहिए और अपने भविष्य को सुनहरा करते रहिए। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्लास पसंद आएगी और अपने दोस्तों के बीच, अपने रिलेटिव जो हैं उनके बीच ये क्लास ज़रूर शेयर करिए और बताइए कि आपको यहाँ बेहतरीन ट्रिक्स और ट्रिप्स मिलते हैं जो आपको किसी भी कंपटीशन को क्वालिफाई करने में आसानी से मदद करेगा। तो ठीक है दोस्तों, मैं इस क्लास को यहीं तक समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।